दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं बॉलिवुड के दिगजबिनेता विकरम गोकले कुछ दिन पहले पूरे में गंबीर हालत में अस्पताल में भरती कराए गए थे और वो वेंटिलेटर सपोर्ट पर थे पर उन्होंने कुछ देर पहले ही यानि 26 नवंबर को अंतिम सास ली जो अपनी इस जंग से नहीं लड़ सके और इस दुनिया को अलविदा कह गए जहां आप पूरे बॉलिवुड में मातम का माहौल चा गया है और इनकी फैमली के साथ साथ सभी बॉलिवुड सितारों की आँखे नम नजर आ रही हैं तो वहीं सब विकरम गोकले की बातों को को याद करके रोए जा रहे हैं और इसलिए आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वो कौन से सितारे हैं जो काफी जादा भावुक हो चुके हैं तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं सबसे पहले बात करते हैं बॉलिवूड के बिग बी यानि अमिताब बच्चन की बता दे कि जब इन्होंने विकरम गोकले के निधन के बारे में सुना तो यह हैरान हो गए क्योंकि इन्हें ये तो पता था कि विकरम गोखले की इतनी जादा खालत खराब है जब से ही इनके आशू नहीं रुक रहे थे जिसमें विक्रम गोखले एक कविता सुनाते हुए नजर आ रहे थे लेकिन जब अनुपम खैर ने कहा कि कविता अधूरी रह गई है तो विक्रम गोखले का कहना था कि जिन्दगी अधूरी है मेरे दोस्त और आज अनुपम खैर की इसी कविता और इन्हें याद करके ये भा आसु थम नहीं रहा है और ये बस रोए जा रही है क्योंकि विक्रम गोखले थे ही ऐसे इंसान की उन्हें याद करके सभी भावो को रहे हैं वेल दोस्तों विक्रम गोखले के इस निदन पर आप क्या कहना चाहेंगे आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवुड अंडर्स्टे से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना कुलें